हाय गाइस, ये वीडियो मेरे लिए बहुत ही स्पेशल है क्योंकि ये मेरा पहला कोलैबोरेशन वीडियो है और ये Art Chuspaa Planet और उनके प्राइड ऑफ इंडिया सेगमेंट के लिए ये मैं वीडियो लेके आई हूँ। और ये वीडियो है मेरा ट्राइबल आर्ट, जिसे हम कहते हैं गोंड आर्ट। ये आर्ट जो है छत्तीसगढ़ से भी आती है और मध्य प्रदेश से भी ये आर्ट आती है। और ये गोंड एक जनजाति होती है, एक ट्राइबल जाति होती है जिसकी ये पेंटिंग्स होती है और आजकल ये पेंटिंग्स बहुत ही ज़्यादा फॉर्म पे है। और इसकी स्पेशलिटी क्या है मैं आपको बता दूं। पहले तो ये जो लाइंस देख रहे हैं और ये लाइंस इन्हीं के डार्क कलर्स की दी जाती है और जहाँ डार्क कलर है वहाँ आप वाइट से या ब्लैक से दे सकते हैं। सेकंड, इनकी स्पेशलिटी क्या है कि इसमें ज़्यादातर हिरन, पिकॉक, एलिफेंट ये सारी चीज़ें इनमें बनाई जाती हैं। उसके बाद थर्ड इनकी स्पेशलिटी ये है कि आप एक फिगर में सिस्टर कलर ही लगा सकते हैं। जैसे लीफ में देखिए मैंने dark and light and dark use किया हुआ है, इनकी ब्रांचेस में मैंने लाइट एंड डार्क यूज़ किया है। देखिए एक पिकॉक में मैंने लाइट एंड डार्क यूज़ किया है और एक में पिकॉक में इनके ही सिस्टर कलर लगाए हुए। ये इनकी स्पेशलिटी है। ओके, तो इसको हम पूरा जो है बनाते हैं, पूरे मेरे वीडियो को देखिए और बताइए आपको कैसी लगी। सबसे पहले हम जो पेंटिंग है हमारी, इसकी हम क्या करेंगे, आउटलाइन स्टार्ट करेंगे। आउटलाइन के लिए जो है मैंने माइक्रो पेन ले रखा है और इसकी जो लेंथ है वो ज़ीरो फाइव है और हम जो है इसको स्टार्ट करेंगे इसकी आउटलाइन करना। आउटलाइन आपको फाइन करनी है क्योंकि कलर करने में फिर आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये मैंने एक्रेलिक कलर लिया हुआ है, आप चाहे किसी से भी बना सकते हैं बट एक्रेलिक कलर से खूबसूरती बहुत अच्छी आती है। सबसे पहले मैं इनका जो ट्री पोर्शन है मैं उसमें कलर करना स्टार्ट करूँगी। और देखिए ट्री पोर्शन में मैंने क्या किया है, देखिए ये डिवाइड बने हुए हैं, एक लाइट कलर से करूँगी और एक डार्क कलर से करूँगी। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करती हूँ डार्क कलर से करना। ये देखिए ये जो है आप इसको डार्क ब्राउन मैं इसको कर रही हूँ। ये देखिए मैंने इसमें एंड then ये छोड़ के पोर्शन और ये वाला पोर्शन, ब्रश आप पतला लीजिएगा, मैंने दो नंबर का ब्रश लिया हुआ है, आप उसी ब्रश से करिए, क्योंकि जहाँ पे थोड़ा सा पतला काम करना है वहाँ पे ब्रश का बारीक होना बहुत ज़रूरी है। तो ये देखिए एंड इधर से मेरा ये चला गया। ऐसे ही आपको सबसे पहले दाल जो है पूरी कर लेनी है। ओके, ये देखिए ऐसे ये वाली भी और ये वाली भी हम कर लेंगे। सबसे जितना डार्क हमारा पोर्शन हमें करना है वो वाला कर लेंगे। ओके, और बहुत ही पेशेंस के साथ काम करिएगा, तभी ये पेंटिंग बहुत खूबसूरत बन के आती है। इस पेंटिंग की बात ही अलग है, इसलिए मैं बता रही हूँ कि बहुत ही अच्छे से और बहुत ही स्लोली वर्क करिएगा और बहुत ही खूबसूरत उभर के ये पेंटिंग आती है। ओके, लीफ के लिए देखिए एक मैंने जो है सैप ग्रीन लिया हुआ है, सेकंड मैंने जो है लाइट ग्रीन लिया हुआ है। इन दोनों की कॉम्बिनेशन से हम लीफ बनाएंगे। पहले मैं लाइट कलर से, देखिए जहाँ पे मैं लाइट कलर करूँगी उसके फिर अगल बगल जो है मैं डार्क कलर करना स्टार्ट करूँगी। जैसे देखिए यहाँ पे मैंने लाइट किया, इस जगह मैंने लाइट किया। ये आपके ऊपर है, आप कहाँ पे कैसे कर सकते हैं, आपको जहाँ अच्छा लगे। क्योंकि ट्राइबल पेंटिंग है इसलिए डार्क कलर ही हमें लगाने हैं, क्योंकि वो डार्क कलर ही ज़्यादा प्रेफर करते थे। डार्क कलर, नेचुरल कलर, यही वहाँ पे सब ज़्यादा प्रेफर किया जाता। तो हम भी कोशिश करेंगे कि उसी के हिसाब से हम पेंटिंग अपनी कंप्लीट करें। ओके, ये देखिए मैंने लिया। अब मैं इसके साथ डार्क कलर यूज़ करना स्टार्ट करूँगी। ये देखिए, ओके, ऐसे ही आपको पूरे जहाँ भी लीफ वर्क है आप जो है वहाँ पे इसी कलर कॉम्बिनेशन से आप बना सकते हैं। कोई भी कलर कॉम्बिनेशन आप उठा के इसको जो है आप अल्टरनेट कर सकते हैं। अगर आप मन है आपका रेडिश करने का तो आप रेड और ऑरेंज के साथ कर सकते हैं, बट यहाँ पे जो कॉम्बिनेशन लगेगा वो कंट्रास्ट में ना लग के सिस्टर कलर में ही कॉम्बिनेशन यूज़ होगा। ओके, तो ऐसे ही आप सारी लीफ जो है कंप्लीट कर लेंगे। स्टार्ट करेंगे अब हम पिकॉक की बॉडी बॉडी को बनाना। सॉरी बॉडी मैंने लिया है dark blue and sky blue. अब इसके लिए हमने क्या करना है, अलग-अलग हम करेंगे। आप जिससे भी स्टार्ट करना चाहे, मैं थोड़ा डार्क से स्टार्ट कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैं डार्क ब्लू कलर लगा रही हूँ, ये देखिए। एंड अब जो है ये ब्लॉक छोड़ के और मैं इसमें करूँगी। एक्रेलिक कलर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत उठ के आते हैं। आप किसी भी कंपनी का एक्रेलिक कलर ले सकते हैं जो कि बहुत ही अच्छे आते हैं। शाइनिंग बहुत रहती है इनके ऊपर। ये देखिए पेंटिंग जो है पूरी तरह से मेरी सूख गई है। अब देखिए मेरा ब्रश का काम जो है, कलर का काम ख़त्म हो गया है और ये मैंने डोम्स के जो है ब्रश पेन्स लिए हैं। इनसे क्या करना है, जो हमारी थोड़ी सेंसिटिव जगह है उनको हम ब्रश से ना करके हम जो है इससे इस ब्रश वाले स्केच पेन से करेंगे। सबसे पहले मैंने येलो कलर लिया हुआ है। इससे देखिए जो हमारा ये एरिया है ये हम इससे फिल करेंगे, येलो से हम फिल करेंगे। एंड इसकी बीक भी हमें येलो करनी है, मैंने इसकी भी बीक येलो करी। लेग्स हमें, और जो ये हमारा पेड़ का ये वाला हिस्सा है इसको भी हम येलो से, मतलब जितना हमारा ये फ्री एरिया है इसको हम येलो से फिल कर देंगे। अब देखिए जो हमारी गोंड आर्ट की मेन स्पेशलिटी होती है हम उसको स्टार्ट करेंगे। कैसे, देखिए ये हमारा जो है स्काई ब्लू है, लाइट है, तो मैंने डार्क कलर ले रखा है, इसी कलर का ही हमें लेना है। और ये देखिए ये हमें ऐसे करके जैसे हम डैश लगाते हैं वैसा मार्क हमें पूरी पेंटिंग में कर देना है पूरा हमें उस तरह से, क्योंकि हम जिस कलर से बनाते हैं इसमें स्पेशलिटी यही है, यूज़ हम डार्क कलर करते हैं बट हम लेते सिस्टर कलर हैं, एक दूसरे के साथ जो मर्ज हो जाए वो सिस्टर कलर होते हैं। कंट्रास्ट हम बहुत कम यूज़ करते हैं। तो ये देखिए इस तरह से हमने पूरा, और जहाँ हमारा डार्क एरिया है वहाँ पे हम वाइट से कर देंगे। मैं आपको एक करके दिखा देती हूँ। पहले मैं इसको कर दे रही हूँ पूरा फिल। ये ऐसे देखिए हमने इसको पूरा फिल किया। एंड डार्क के लिए मैं वाइट कलर ले रही हूँ। मेरे पास वाइट कलर पेन नहीं है, जेल पेन, तो मैं कलर यूज़ कर रही हूँ। अब देखें इसको मैं कैसे यूज़ करूँगी। मैंने ये कलर लिया एंड ये देखिए जो हमारा डार्क पोर्शन है, ये देखिए ये हम इस पे चलाएंगे। ओके, ये देखिए ये ऐसे ही ये देखिए, जो डार्क, जहाँ भी आपको डार्क लगे वहाँ पे आप हमेशा वाइट ही करिएगा, ये याद रखिए। ये देखिए, ये, ये इसकी स्पेशलिटी है गोंड आर्ट की, यही एक स्पेशलिटी है जो इसको मधुबनी से थोड़ा अलग करती है। ओके, इस तरह से हम इसको करके कवर करेंगे। और जैसे अब यहाँ पे देखिए हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम फिल करेंगे, ये देखिए, ये ऐसे करके हम इसको, ये देखिए, ये हमें पूरा इस तरह से शेप हमें दे देना है। ओके, ऐसे ही हम जो है पूरी पेंटिंग्स के साथ करेंगे। क्लियर? और ये देखिए इस तरह से ये मेरी जो है पेंटिंग बन के रेडी हो गई। I hope आप लोगों को पसंद आई होगी। और जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया है कि ये मेरा वीडियो जो है Art Chuspaa Planet के साथ कोलैबोरेशन में है और उनके प्राइड ऑफ इंडिया सेगमेंट के बारे में और जानने के लिए आप लोग इनके यूट्यूब चैनल पर जा सकते हैं और यकीन मानिए आपको और भी खूबसूरत खूबसूरत पेंटिंग्स मिलेंगी। तो मिलते हैं ऐसे और भी खूबसूरत ट्राइबल्स पेंटिंग के साथ। टिल then नम्रता को बाय बाय।